नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comicslife में। शुरू करते हैं ANIL MOHAN जी द्वारा लिखा गया devraj chauhan series का एक और मज़ेदार उपन्यास, GOLA BAROOD
पार्ट थ्री।
आप अपने कमरे में जाकर आराम कीजिए, सुबह समाधि के समय हम मुलाकात करेंगे। सिकंदरानाथ के होठों पर देवदूतों जैसी मुस्कान फैल गई। हम भगवान के बंदों को कष्ट कैसा बेटी, आसन छोड़ने के लिए तो हमने दीन दुनिया का त्याग किया है। फर्श पर ही हम बैरागियों को नींद आती है। तुम मेरी नाहक की चिंता कर रही हो। नहीं पुजारी जी, आप इस प्रकार कष्ट में रात बिताएं, यह मुझे अच्छा नहीं लग रहा। सिकंदरानाथ के होठों पर देवदूतों वाली पवित्र मुस्कान ही फैली रही। आपने जवाब नहीं दिया पुजारी जी कि बेटी, जब तुम भरपूर आराम की आदी हो, गद्दों पर सोने की आदत है, इस पर भी तुम नीचे दरी पर सोने जा रही हो, जबकि इस तरह सोने की तुम्हें आदत नहीं। फिर मेरी बात तो बहुत दूर की है, बल्कि मुझे तो तुम्हारे बारे में सोचकर तकलीफ हो रही है कि यहाँ मैं तुम्हें बेड भी नहीं दे सकता। मैं ठीक हूँ, आप मेरे बारे में बिल्कुल निश्चिंत रहिए। शिखा मेहता ने मुस्कुराहट सहित कहा। इतना तो वह समझ गई थी कि यह हरामी सिकंदरानाथ उसे नजरों से दूर नहीं होने देगा। वह पुनः बोली, शायद यहाँ मुझे इसलिए नींद नहीं आ रही कि नीचे पक्का फर्श है और इस तरह सोने की मुझे आदत नहीं है। वही तो मैं कह रहा हूँ, बेहतर होगा कि अब जाकर सुबह वापस। इससे तो बेहतर एक और रास्ता है पुजारी जी। वह क्या? सिकंदरानाथ ने फौरन पूछा। मैं आपके कमरे में रात गुजार लेती हूँ, आपने तो यही रहना है रात भर। सिकंदरानाथ चौंका, फिर फौरन ही संभल गया और मुस्कुराकर बोला, नहीं बेटी, ऐसा संभव नहीं। सोचा तो मैंने भी था, परंतु यह नहीं हो सकता। मैं समझी नहीं। बेटी, हम बैरागियों की चादर पर किसी स्त्री का लेटना मना है, इससे हमारे जीवन भर की शांति और तपस्या भंग होती है। लेकिन मैं तो आपकी बेटी के बराबर हूँ, आप मुझे अपनी बेटी कहते हैं। यह जुदा बात है, परंतु किसी साधु महात्मा के बेड पर औरत जात लेटे यह उचित नहीं होगा। शिखा मेहता ने फिर कुछ नहीं कहा, खामोश सी हो गई। जाने क्यों सिकंदरानाथ को महसूस होने लगा कि शिखा उसके साथ कोई चूहे बिल्ली का खेल खेल रही है, परंतु किसी प्रकार वह अपने इस विचार के साथ ठोस नतीजे पर नहीं पहुंच पाया। बहरहाल इस बात के पश्चात मन ही मन वह शिखा के प्रति कुछ सावधान सा हो गया था। उसे लग रहा था जैसे शिखा जानबूझकर रात को ही मंदिर में ठहरने आ गई है, वरना इस तरह यहाँ रात बिताने की कोई तुक नहीं थी। तो क्या उससे ऐसी कोई गलती हो गई है जिसके कारण शिखा को उस पर किसी तरह का शक हो गया है? इस विचार के साथ सिकंदरानाथ की एक उलझन और बढ़ गई थी।
कविता देसाई के होठ इस तरह चिपके कि ऐसा लगने लगा जैसे कयामत आने वाली हो। वह डायन सी नजर आने लगी। वह मंदिर के सामने की तरफ खुलने वाली खिड़की पर खड़ी थी, जिसका थोड़ा सा पल्ला खुला हुआ था और आंख सटाए वह बाहर देख रही थी। वे दो साए थे जो अंधेरे में मंदिर की तरफ बेहिचक बढ़ते आ रहे थे। इस वक्त किसी का भी मंदिर में आना उसके हित में नहीं था। शिखा तो पहले ही वहां बैठी उसके लिए मुसीबत बनी हुई बैठी थी। किसी अन्य को ऐसे मौके पर वहां पहुंचना बहुत ज्यादा घातक था। खिड़की के पल्ले से आंख सटाए वह आने वाले को देखती रही और उनके करीब आने पर जब उन्हें पहचाना तो बदन में अजीब सी सिरहन दौड़ती चली गई। गला सूख सा गया। वहां बड़ा सा कांटा चुभने लगा। कविता देसाई ने स्पष्ट तौर पर पंचम खेड़ा और सुनील मजूमदार को पहचान लिया था। मंदिर के बाहर जल रहे बल्ब की मध्यम रोशनी उन पर पड़ने लगी थी। कविता देसाई कई पलों तक सकते किसी हालत में वहीं की वहीं खड़ी रह गई। शिखा मंदिर के भीतर मौजूद थी। अभी उसका निपटारा नहीं हुआ था। उसके आने का कारण मालूम नहीं था और अब खेड़ा और मजूमदार आ पहुंचे थे। इसमें तो दो राय नहीं थी कि वह लोग उसी की तलाश में भागे फिर रहे थे, उसी के लिए यहाँ आए थे, सोने की तलाश में भटक रहे थे। मजूमदार से कई बार वह इस मंदिर और पुजारी का जिक्र करती थी, परंतु मजूमदार कभी यहाँ आया नहीं था। यकीनन उसकी उसी बात को सोचकर मजूमदार मंदिर से उसकी तलाश करने आया होगा, परंतु उसे कैसे मालूम कि वह इसी मंदिर का जिक्र करती थी। शायद वह यूं ही मंदिर की तलाश करता फिर रहा होगा कि वह सोने के साथ वहां न छिपी हो, लेकिन अब उसका शक यूं ही पूरी तरह विश्वास में बदल जाएगा, भीतर शिखा को मौजूद पाकर। कविता देसाई के सिर पर भयानक खतरा मंडराने लगा। जान का खतरा और सोने के हाथ से निकल जाने का खतरा। खेड़ा, मजूमदार, शिखा तीनों ही एक से बढ़कर एक थे। अब कमरे में रहना ठीक नहीं था। पुजारी सिकंदरानाथ कहीं भी चूक सकता था। उन तीनों को यहाँ पर उसकी मौजूदगी का एहसास हो सकता था और यह कमरा उसके लिए चूहेदान साबित हो सकता था। घिरकर मरने का उसका कोई इरादा नहीं था। सत्तर करोड़ के सोने को हासिल करने की उसकी बहुत इच्छा थी, परंतु अपनी जान देकर सोना पा लेना समझदारी नहीं थी। सबसे पहले तो इस कमरे से बाहर निकलकर आसपास कहीं और छिपना ही श्रेयस्कर था। कविता ने एक निगाह बाहर मारी। खेड़ा, मजूमदार मंदिर के भीतर प्रवेश करने जा रहे थे। कविता देसाई मौत का प्रतिरूप बनी हाथ में रिवॉल्वर थामे कमरे से बाहर निकल गई। Shankar Nag one man force की तरह मंदिर की निगरानी कर रहा था। वह हद से ज्यादा चाक चौबंद नजर आ रहा था। रिवॉल्वर जेब में थी और हाथ भी जेब में था। वह किसी भी तरह की लापरवाही का इस्तेमाल नहीं करना चाहता था। सतर्कता से वह पूरे मंदिर का राउंड लिए जा रहा था, जबकि रात के वक्त में यह काम कठिन था, क्योंकि मंदिर के अगल बगल का हिस्सा समतल न होकर पहाड़ी, छोटे बड़े पत्थरों और पेड़ों से गुल था।
यह जगह शंकर नाग के लिए नई थी। इस मंदिर में वह पहले कभी आया भी नहीं था। वह भीतर शिखा मेहता पर भी निगाह रखना चाहता था, दो कारणों से। एक तो यह कि उसके साथ क्या हो रहा है, दूसरे यह कि वह भीतर क्या कर रही थी। परंतु बाहर की पहरेदारी से उसे इतनी फुर्सत न मिल रही थी कि भीतर झांकने का मौका मिलता, जबकि शिखा की रक्षा करना उसका पहला काम था। साथ ही शंकर नाग यह भी सोच रहा था कि अगर कविता देसाई मंदिर में कहीं है तो मेटाडोर वैन को भी यहीं कहीं होना चाहिए, परंतु अंधेरा होने के कारण और मंदिर के आसपास का भूगोल न जानने के कारण वह वैन को तलाश नहीं कर पा रहा था। अगर रात की अपेक्षा दिन होता तो अब तक आसानी से वह सत्तर करोड़ के सोने वाली मेटाडोर वैन के दर्शन कर चुका होता। बहरहाल उस समय शंकर नाग मंदिर के बाहर ऐसी जगह खड़ा था जहां से वह सामने का हिस्सा स्पष्ट देख रहा था और सोच रहा था कि यहाँ इतनी पहरेदारी की जरूरत नहीं है जितनी कि वह कर रहा है। भला कौन आएगा इस तरफ? उसे सिर्फ शिखा की तरफ ध्यान देना चाहिए जो कि भीतर है। शंकर नाग अपने उस विचार से अभी बाहर निकला भी नहीं था और उसे सामने से किसी के आने का एहसास हुआ। शंकर नाग की आंखें सिकुड़ गई। दो पल बाद आने वालों के साए उसे स्पष्ट नजर आए और जाना कि वे दो हैं। शंकर नाग असमंजस में घिरा उन्हें देखता रहा कि वे कौन हैं, इस वक्त रात में यहाँ क्यों आ रहे हैं। जेब में पड़ी रिवॉल्वर पर उसकी पकड़ सख्त हो चुकी थी। वह हर प्रकार के खतरे का मुकाबला करने को तैयार था। फिर जब आने वाले दोनों साए मंदिर की रोशनी के घेरे में आए तो उसका मुंह खुला का खुला रह गया। कई पलों तक तो उसने पलक भी न झपकी। उन दो में से एक को तो वह बखूबी स्पष्ट तौर पर पहचान गया था। वह खेड़ा था, पंचम खेड़ा, खतरनाक गैंगस्टर। क्षण भर के लिए शंकर नाग की हिम्मत जैसे खेड़ा को देखकर जवाब देने लगी, परंतु जब सत्तर करोड़ के सोने का ध्यान आया तो चेहरा कठोर हो गया। ढेर सारी हिम्मत और भी बढ़ गई। कसम खाई कि वक्त आने पर वह इन सबसे बड़ा दरिंदा बनकर दिखाएगा। लेकिन ये यहाँ कैसे आ पहुंचे, क्यों आए? वह कुछ समझ पा रहा था और कुछ नहीं, और इस तरह वह सोचना भी नहीं चाहता था। अभी तो ढेर सारी बातें थी उसके सोचने की। शंकर नाग की निगाह सुनील मजूमदार पर जा टिकी। यह कौन है? पंचम खेड़ा जैसा इंसान यूं ही तो किसी को साथ लेकर घूमने से रहा। तभी उसे शिखा की बताई सब बातें ध्यान में आई और उन बातों से उसने हिसाब लगाया कि खेड़ा के साथ सुनील मजूमदार ही हो सकता है। शंकर नाग के देखते ही देखते वे दोनों मंदिर में प्रवेश कर गए। शंकर नाग के जबड़ों में कसाव आया हुआ था। उनके भीतर प्रवेश करते ही शंकर नाग ने जेब से रिवॉल्वर निकालकर हाथ में ली, दबे पांव आगे बढ़ा। फिर ऐसी जगह छिपकर खड़ा हो गया जहां से भीतर का दृश्य और आवाज सुन सके। शंकर नाग व्यथित अवश्य था, परंतु बेहद सतर्क था। आगे पीछे हर तरफ से पूर्णतः सावधान था। वह चोर था और आदत के मुताबिक हर तरफ आंख रखता था। काम के समय तो वह लापरवाही से कोसों दूर रहता था।
शिखा मेहता सिकंदरा नाथ से बातें करने के पश्चात पुनः दरी पर लेटी ही थी कि एकाएक उसकी आंखें सिकुड़ गई। वह चौंक कर उठ बैठी और सामने बैठे सिकंदरा नाथ को देखने लगी। पुजारी सिकंदरा नाथ का हाल भी शिखा से जुदा नहीं था। वह सतर्क सा नजर आने लगा था। कारण था बाहर आने वाले जूतों की मध्यम सी आहटें जो कि मंदिर की तरफ आती जा रही थी। सिकंदरा नाथ के चेहरे पर कई तरह के भाव आकर ठहर गए थे। उसने शिखा को प्रश्न भरी निगाहों से देखा। सिकंदरा नाथ की मनोदशा भांप कर शिखा चेहरे पर लापरवाही के भाव ले आई। कोई आ रहा है, सिकंदरा नाथ के होठों से निकला। हाँ, शिखा ने बेहद सामान्य स्वर में कहा। कौन हो सकता है? सिकंदरा नाथ परेशान सा नजर आने लगा। होगा कोई भक्त, राहगीर, थका हारा मुसाफिर, जो कि शायद यहाँ रात बिताना चाहता होगा। रात? यहाँ? सिकंदरा नाथ के होठों से अजीब सा स्वर निकला। यह तो भगवान का घर है पुजारी जी, शिखा ने कोमल स्वर में कहा। यहाँ तो कोई भी रह सकता है, जो भी है वह भी हमारे साथ यहीं दरी पर रात बिता लेगा। हाँ हाँ, क्यों नहीं, मैंने कब मना किया? एकाएक सिकंदरा नाथ के चेहरे पर पवित्र मुस्कान तैर उठी। मैं तो बल्कि हैरान था कि यहाँ तो महीनों में कभी कभार ही कोई आता है, और महीनों का वह कभी कभार दिन आज ही आ गया होगा। शिखा अपने चेहरे और मन के भीतरी भावों को दबाकर निश्चल हंसी हंसी। यही वह क्षण था जब पंचम खेड़ा और मजूमदार ने मंदिर के भीतर कदम रखा और एक शांत भूचाल सा उभर उठा वहां। शिखा मेहता ने सुनील मजूमदार को देखा, सुनील मजूमदार ने शिखा मेहता को और पंचम खेड़ा ने शिखा मेहता को। कई पलों तक वहां अजीब सा सन्नाटा छाया रहा। सब हक्के बक्के से एक दूसरे को देखते रहे। किसी को भी किसी के वहां पहुंचने की, मुलाकात की जरा सी भी आशा नहीं थी। ऐसे में एक दूसरे के सामने पड़ जाना, वह भी खास मौके पर, हैरानी का हक्के पक्केपन का कारण तो बनना ही था और मिनट भर तक वही आलम बना रहा था। सिकंदरानाथ पंचम खेड़ा और मजूमदार को जानता तक नहीं था, इसलिए वह इतना हैरान परेशान नहीं हो पाया था। अगर असल हालात उसे मालूम हो जाते तो कब के उसके होश उड़ चुके होते, परंतु वहां के माहौल को देखते हुए वह इतना तो समझ गया था कि शिखा मेहता और ये आने वाले लोग एक दूसरे से पहले से ही अच्छी तरह वाकिफ हैं, तभी तो एक दूसरे को देखे जा रहे हैं। और फिर उनमें जैसे एक साथ सी हलचल हुई। शिखा मेहता मुस्कुराई, सुनील मजूमदार खुलकर मुस्कुराया। पंचम खेड़ा के होठों से छोटी सी हंसी निकल गई। तुम यहाँ? सुनील मजूमदार के होठों से निकला। मैं तो खुद तुम्हें यहाँ देखकर हैरान हो रही हूँ, शिखा उठते हुए बोली और उनके करीब पहुंची। तुम यहाँ क्या कर रही हो? मैं। शिखा ने जल्दी से मजूमदार की बात काटी। सिकंदरानाथ वहां मौजूद था और वह नहीं चाहती थी कि सिकंदरानाथ को असल बात का पता चले। वह उसे अपने ख्यालों में ही रहने देना चाहती थी। जितना वह जानता था उसके लिए उतना ही बहुत था। उसे ज़्यादा जानकारी होना खतरनाक था। माल को हाथ में आते ना देखकर वह कविता देसाई को असल हालात से आगाह कर सकता था।
तुमने पुजारी जी को नहीं पहचाना सुनील? शिखा जल्दी से बोली। ये कविता की खास पहचान वाले हैं। कविता अक्सर यहाँ आती है। मैं भी कभी कभी आ जाती हूँ। आज मन नहीं लग रहा था, इसलिए शांति के लिए यहाँ आ गई। बस घंटा भर पहले ही पहुंची हूँ यहाँ। सुनील मजूमदार समझ गया, शिखा जानबूझकर बात बदलने की चेष्टा कर रही है। सुनील ने शिखा का साथ दिया और पलटकर सिकंदरानाथ को दोनों हाथ जोड़कर नमस्ते की। जवाब में सिकंदरानाथ भी हाथ जोड़कर मुस्कुराया। याद आया, कविता बेटी ने कई बार तुम्हारा जिक्र किया है। सुनील नाम है ना तुम्हारा? हाँ। कविता बेटी कहाँ है? उसे भी साथ ले आते। वह चाहती थी मैं तुम्हें आशीर्वाद दूं, परंतु तुम कभी उसके साथ आए नहीं। भगवान के घर में आने से कोई इनकार थोड़े ना करता है बेटे। मैंने कभी इनकार नहीं किया, मजूमदार मुस्कुराकर रहा था। परंतु आने का समय नहीं मिला, फुर्सत ही नहीं मिल पाई। आज भी इत्तेफाक से ही यहाँ पहुंचा हूँ। आपसे मिलकर वास्तव में बहुत खुशी हुई। बहुत जल्द मैं कविता के साथ आपका आशीर्वाद लेने आऊंगा। अवश्य, तुम दोनों को भगवान सुखी रखे। तुम दोनों के लिए मैं सुख शांति का जाप करूंगा। पुजारी सिकंदरानाथ ने चेहरे पर दूतों वाली मुस्कान लाकर कहा। सुनील मजूमदार ने मुस्कुराकर सिर हिलाया। खेड़ा के चेहरे से लग रहा था कि वह इन फिजूल की बातों को कठिनता के साथ बर्दाश्त कर रहा है। शायद वह बर्दाश्त न भी करता, परंतु शिखा के वहां मौजूद होने के कारण वह बेहद सब्र से काम ले रहा था कि शायद कविता या गोल्ड के बारे में कोई खास जानकारी मिले। जिस प्रकार वहां शिखा बैठी थी उससे तो स्पष्ट जाहिर होता था कि कविता यहाँ पर मौजूद नहीं है। तभी शिखा कह उठी, पुजारी जी आराम के मूड में हैं, आओ बाहर चलकर बातें करते हैं। शिखा मजूमदार और खेड़ा के साथ मंदिर के बाहर इस तरह आ गई कि बाहर खड़े होकर उनसे बातें करती रहे और मंदिर के भीतर सामने बैठे सिकंदरानाथ पर भी नजर रख सके कि कहीं वह उठकर भीतर की तरफ न चला जाए या कविता से बात करने का उसे मौका मिल जाए। परंतु सिकंदरानाथ अपनी जगह सामान्य से बना आराम से बैठा था। उसके उठने का इरादा नहीं लग रहा था। तुम यहाँ कैसे सुनील? शिखा खेड़ा पर निगाह मारने के पश्चात मजूमदार से बोली। यही बात तो मैं तुमसे पूछने वाला था। शिखा ने खेड़ा पर निगाह मारी। अगर हम अकेले में बात करें तो ज़्यादा ठीक रहेगा, शिखा बोली। मजूमदार ने बगल में खड़े पंचम खेड़ा को देखा। मुझे अकेला ही समझो, खेड़ा इस समय हर कदम पर मेरे साथ है। शिखा पहले से ही जानती थी कि मजूमदार खेड़ा को हटाने के लिए नहीं कहेगा। शिखा का मस्तिष्क इस समय तेजी के साथ चल रहा था। उसने आसपास निगाह मारी। शंकर नाग उसे कहीं भी नजर नहीं आया, जबकि वह जानती थी कि कहीं छिपा उसे देख रहा होगा। सुनील मजूमदार को अचानक सामने पाकर शिखा की विचारधारा में परिवर्तन आने लगा था। उसे एहसास होने लगा था कि हर कोई खतरनाक है जो इस मामले में दखल दे रहा है, इसलिए सोना ले उड़ने के लिए उसकी सफलता के आधे चांस भी नहीं है। शंकर नाग के साथ मिलकर वह कोई खास कमाल नहीं दिखा सकती, जबकि मजूमदार के साथ होने पर माल हाथ लगने की कुछ तो आशा है ही। बेशक हिस्सेदारी में बंटकर माल कम हाथ लगे, खाली हाथ तो नहीं रहेगी वह।
शिखा अब ना तो शंकर नाग को हाथ से जाने देना चाहती थी और ना ही सुनील को। शंकर नाग छोटा मोहरा ही सही, परंतु जाने कब कौन सी गोटी फिट हो जाए और मजूमदार को भी अपने साथ रखना चाहती थी। सफल जो भी हो, कम से कम वह खाली हाथ नहीं रहेगी। अगर एक पार्टी से बनाकर रखी तो दूसरी पार्टी से टकराव अवश्य था, जो कि इन हालात में जरा भी ठीक नहीं था। उसे दौलत हासिल करनी थी, बेशक वह फिर कम हो या ज़्यादा। मुझे क्या देख रही हो? सोच रही थी। शिखा विचारों से बाहर निकली, फिर बोली, सुनो, तुम बहुत ठीक समय पर यहाँ आए। मैं तो खुद को अकेला महसूस कर रही थी और समझ नहीं पा रही थी कि क्या करूँ। तुम्हारे आने के बाद मुझे यूँ ही ध्यान आया कि कविता इस मंदिर में अक्सर आती रहती थी और बुरे वक्त में छिपने के लिए इससे बेहतर जगह कोई नहीं हो सकती। कहीं कविता यहाँ ना छिपी हो, इसी कारण मैं यहाँ नजर मारने के लिए आ गई। मजूमदार और खेड़ा की निगाह शिखा मेहता पर थी। आगे? उसे खामोश पाकर पंचम खेड़ा ही बोला, परंतु शिखा की निगाह मजूमदार पर ही थी। अगले ही पल शिखा ने जैसे विस्फोट किया, कविता यहीं पर है। मजूमदार के साथ खेड़ा भी जोरों से चौंका। वह? खेड़ा तेज आवाज में कुछ कहने लगा कि शिखा दांत भींचकर बोली, आवाज नीची रखो। खेड़ा तुरंत खामोश बैठ गया। कोई बड़ी बात नहीं कि कविता हमें देख भी रही हो। अगर उसने यह जान लिया कि हम क्या चाह रहे हैं, किस फिराक में हैं और क्या इरादा रखते हैं, तो वह हमें मौका दिए बिना फून देगी। जानते नहीं उसे? अगर नहीं जानते तो जानने की चेष्टा भी मत करना, शिखा ने दांत भींचकर कहा। मौके को देखते हुए खेड़ा ने शिखा की टेढ़ी आवाज को भी सहा। शिखा ठीक कह रही है, सुनील मजूमदार ने शिखा के शब्दों पर हामी भरी। पंचम खेड़ा ने बिना कुछ कहे सिगरेट सुलगा ली। कहाँ है कविता? सुनील मजूमदार बेहद सतर्क नजर आ रहा था और खेड़ा की निगाह मंदिर पर और दाएँ बाएँ फिरने लगी थी। मंदिर के ऊपर वाले कमरे में है, ऊपर मत देखना, उसे शक हो सकता है। ऊपर उठती उठती खेड़ा मजूमदार की निगाह दाएँ बाएँ हो गई। ऊपर के कमरे की खिड़की इस तरफ खुलती है, वह अवश्य हमें देख रही होगी। वैन कहाँ है? मैं नहीं जानती, लेकिन मंदिर के पिछवाड़े पेड़ों के झुरमुट हैं, वहां पर वैन को आसानी से छिपाया जा सकता है। मुझे इतना मौका नहीं मिला कि वहां तक भी जा सकूं। वहां तक जाने का, वैन को देख लेने का मतलब था कविता के सामने खुल जाना और खून खराबा होना, क्योंकि वह कभी नहीं चाहेगी कि सत्तर करोड़ के सोने में से कोई दूसरा हिस्सेदार बने। तुम ठीक कहती हो, मजूमदार ने सहमति में सिर हिलाया। तुमने न तो कविता देसाई को देखा और न ही वैन को। खेड़ा ने शिखा की आँखों में झांका। फिर भी इस बात का दावा करती हो कि कविता और वैन यहाँ हैं? हाँ, करती हूँ दावा, और मेरा दावा गलत नहीं है। शिखा के स्वर में विश्वास था। मजूमदार ने मंदिर के भीतर बैठे नजर आ रहे सिकंदरा नाथ को देखा।
तुमने इस पुजारी से बात नहीं की? यह क्या कहता है? शिखा का चेहरा खतरनाक भावों से भर उठा। यह तो सबसे बड़ा हरामी कुत्ता है। शिखा की आवाज में दरिंदगी आ गई थी। क्या मतलब? पंचम खेड़ा की आंखें सिकुड़ गई। मुझे तो यह नकली या क्रिमिनल पुजारी लगता है, शिखा ने भिजे दांतों से कहा। कविता से इसकी खास बनती है, तभी तो कविता यहाँ आकर छिपी हुई है और इसे सब कुछ मालूम है कि कविता सत्तर करोड़ के सोने के साथ यहाँ मौजूद है और यह उस सारे सोने को हड़पने की फिराक में है। तुम यह बात कैसे कह सकती हो? क्योंकि इस काम के लिए इसने आज अजमेर जाकर रिवॉल्वर हासिल की है। अगर मैं न पहुंची होती तो शायद कविता को धोखे से उड़ाकर अब तक वैन लेकर भी जा चुका होता। परंतु मेरे आने से इसका सारा प्लान धरा का धरा रह गया। यह बहुत कोशिश कर चुका है कि मैं यहाँ से चली जाऊं, लेकिन सारे हालात से वाकिफ होने के पश्चात मैं यहाँ से कैसे हिलती? मजूमदार और खेड़ा की तीखी निगाह शिखा मेहता पर टिकी रही। तुम बातों को टुकड़ों टुकड़ों में बता रही हो, खेड़ा ने अजीब से लहजे में उसकी आंखों में झांकते हुए कहा। वैसे वह कौन है जिससे इस पुजारी ने रिवॉल्वर ली है और तुम्हें कैसे पता चला? जिससे? शिखा ने तीखे स्वर में कहा। पुजारी सिकंदरानाथ ने रिवॉल्वर ली है। वह मुझे जानता है, कविता को भी जानता है और उसे मालूम है कि हम दोनों सिकंदरानाथ को जानती हैं। सरसरी तौर पर उसने मुझसे रिवॉल्वर वाली बात की, तब मुझे पता लगा कि कविता यहाँ छुपी हो सकती है और पुजारी किस फेर में है। यह समझते मुझे देर न लगी। मैं यहाँ आ गई और नीचे हॉल में बैठे मैंने ऊपरी कमरे में चहलकदमी की स्पष्ट धमक सुनी। शक की गुंजाइश कहीं भी बाकी नहीं है। जो मैं कह रही हूँ वह सच है। इस समय ज़्यादा बातें करने का वक्त नहीं है। जो बात करनी है बाद में कर लेना। पुजारी के बारे में जो मैंने कहा है वह पूरी तरह सत्य है और वह रिवॉल्वर लिए तैयार बैठा है। संभल कर समझो, वह सबसे बड़ा खामखा का लालची कुत्ता है। खेड़ा कुछ कहने लगा तो मजूमदार ने टोका। कोई भी फालतू बात मत करो, हमें गोल्ड और कविता की तरफ ध्यान देना है। पंचम खेड़ा ने दूसरी तरफ मुंह घुमा लिया। तो कविता अब मंदिर के ऊपर वाले कमरे में है। हाँ, शक की कोई गुंजाइश नहीं, शिखा ने शब्दों को चबाकर कहा। मेरी बातें बिल्कुल ठीक है। मजूमदार ने खेड़ा को देखा। खेड़ा उसकी तरफ ध्यान नहीं दे रहा था जैसे। मजूमदार की निगाह पुनः शिखा मेहता पर जा टिकी। ठीक है, तुम मंदिर में जाकर जम जाओ, पुजारी पर निगाह रखो, जब भी टेढ़ा चले बेखौफ संभाल लेना उसे। मजूमदार ने सर्द स्वर में कहा। बाकी हम संभाल लेंगे। तुम लोग क्या करोगे? शिखा ने प्रश्न भरी निगाहों से सुनील मजूमदार को देखा। अभी सोचते हैं कि हमें क्या और कैसे करना है। मजूमदार ने मंदिर पर निगाह मारी।
कुछ मुझे भी तो पता चले। जब हमें ही कुछ नहीं पता तो तुम्हें कैसे बता दे? वैसे पहले हम वैन को देखेंगे कि वह कहाँ पर है, मजूमदार ने होठ सिकोड़कर कहा। भीतर कैसी भी गड़बड़ हो संभाल लेना, हम बाहर है, परवाह मत करना। शिखा मेहता को वापस मंदिर में भेजकर खेड़ा मजूमदार ने एक दूसरे को देखा। हमारा यहाँ खड़े रहना ठीक नहीं। कविता अगर ऊपर वाले कमरे में है तो जाहिर है हमें देख रही होगी। उसे दिखाने के लिए हमें यहाँ से वापस चल देना चाहिए, सुनील मजूमदार ने गंभीर स्वर में कहा। खेड़ा ने कोई ऐतराज नहीं उठाया और जिस रास्ते से आए थे उसी रास्ते से वापस चल पड़े, मात्र दिखाने के लिए कि वे लोग वहां से जा रहे हैं। चारों तरफ रात का अंधेरा छाया हुआ था। मजूमदार, हाँ, तेरी दोनों माशुकाएं पहुंची हुई हैं, कहकर खेड़ा कहर भरी हंसी हंसा। मजूमदार कुछ नहीं बोला। तेरी पहली माशुका कविता ने तुझसे शादी ब्याह के वायदे किए और फिर सत्तर करोड़ का सोना लेकर ऐसे उड़ी कि अपनी हवा तक नहीं लगने दी। कमाल की यारी पाली है तुमने उससे। खेड़ा की आवाज में व्यंग था। चलते चलते मजूमदार ने सिगरेट सुलगा ली और दूसरी माशुका शिखा मेहता, मानना पड़ेगा बला की खूबसूरत है। एक बार तो उसे देखकर मेरा दिल भी कुछ कुछ हिलने लगा था। खैर, वह वहां पर पहले ही पहुंच चुकी है जहां कविता और सोना मौजूद है और खामखा की कहानी सुनाने की चेष्टा कर रही है। हमें धत्ता दे रही है। क्या दे रही है? धत्ता, जिसे कि गधा बनाना कहते हैं। कम से कम मैं तो गधा बनने वाला नहीं हूँ। तू यह सोचकर बन जाए कि वह तेरी माशुका है तो जुदा बात है, सिवाय इस बात के कि उसने कोई सच नहीं बोला कि कविता और वैन मंदिर में है, या फिर उस पुजारी के बारे में सच कह रही होगी कि वह भी कुछ गड़बड़ करने की फिराक में है। सुनील मजूमदार गंभीरता से कश लेता रहा। लगता है मेरी बात पसंद नहीं आ रही तुम्हें, शायद इसलिए कि बात तुम्हारी खूबसूरत माशुका के खिलाफ जा रही है। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। तो फिर क्या कहते हो शिखा के बारे में? मैं तुम्हारी बात से इत्तेफाक रखता हूँ कि शिखा कुछ गड़बड़ कर रही है। उसने हमसे काफ़ी कुछ झूठ बोला है, यह तो उसकी बातों से स्पष्ट जाहिर हो रहा है, परंतु इस वक्त हालात ऐसे हैं कि हम उसे कुछ कह नहीं सकते, गहरी पूछताछ भी नहीं कर सकते। उसने झूठ क्यों बोला, यह बात मेरी समझ से बाहर है। मजूमदार गंभीर था। लेकिन मेरी समझ के भीतर है। मजूमदार ने निगाहें उठाकर साथ साथ चलते खेड़ा को देखा। शिखा तोप का गोला बनी यह सोच रही थी कि जादू का डंडा फेर कर वह अकेले ही सारा सोना ले उड़ेगी, परंतु हमारे आ जाने से उसे लगा कि जो कुछ वह चाहती है अब वह नहीं हो सकेगा, इसलिए बेहतरी की सोचकर मन मारकर हमारे साथ फिरा मिली। तुम्हें फिर अपने विश्वास में लिया, इसी विचार के साथ कि कुछ हाथ न लगने से तो बेहतर है कि कुछ हाथ लगे। तुम्हारी दोनों माशुकाएं कमाल की निकली। शायद तुम काफी हद तक सही कह रहे हो। मजूमदार के चेहरे पर क्रोध उमड़ा।
अब जरा एक बात का जवाब और दे दो। अपनी माशुकाओं की तो तुम काफ़ी तरफदारी करते रहे हो, खास तौर से मैं कविता देसाई के बारे में बात कर रहा हूँ। यह ठीक है कि तुम में और उसमें ऐसी कोई खिचड़ी नहीं पकी थी कि सत्तर करोड़ के सोने से भरी वैन को ले उड़ना है। वह तो उसे मौका मिला और वैन ले उड़ी, यहाँ आकर छिप गई। उसने तुम्हें फ़ोन पर भी अपने यहाँ होने की खबर नहीं दी और अब वह देख चुकी है, बखूबी जान चुकी है कि तुम उसकी ही तलाश में भटक रहे हो, उसे ढूंढ रहे हो। इस पर भी वह इस समय भी तुम्हारे सामने नहीं आई। सुनील मजूमदार के चेहरे पर विषैली मुस्कान फैल गई। उसने सामने आने की जरूरत नहीं समझी। क्यों? खेड़ा हंसा। क्योंकि उसे समझ आ चुका है कि सुनील मजूमदार और बहुत मिल जाएंगे, परंतु सत्तर करोड़ की दौलत फिर हाथ में नहीं लगेगी, इसलिए पहले सत्तर करोड़ को अपना बनाया जाए। मजूमदार की आवाज में वहशीपन आ गया था। वाह, अब तो तुम समझदारी वाली बातें कर रहे हो। स्वर में व्यंग था पंचम खेड़ा के। हम काफी आगे आ चुके हैं खेड़ा, मजूमदार ने एकाएक कहा। दोनों ठिठके, पलटकर मंदिर की तरफ देखा। वास्तव में मंदिर अब काफी दूर था और रात के अंधेरे में वहां से उनकी हरकत नहीं देखी जा सकती थी। मजूमदार ने कश लिया और सिगरेट नीचे गिराकर जूते से मसल दी। खेड़ा, सुनील मजूमदार जैसे फुफकार सा रहा था। बोल, हमें कविता या शिखा को नहीं देखना। मजूमदार की आवाज किसी दरिंदे के गुर्राने जैसी हो रही थी। हमें सिर्फ सत्तर करोड़ की दौलत देखनी है, उसे हासिल करना है। यही हमारा पहला और आखिरी मकसद है। खेड़ा ने मजूमदार के चेहरे पर निगाह मारी, परंतु अंधेरे के कारण उसके चेहरे के भावों को नहीं देख सका। मजूमदार, तेरी माशुकाएं हमारे रास्ते में आ सकती है, समझ रहा है ना मेरी बात? वह दोनों ही बहुत चालाक है, मजूमदार ने पूर्वता लहजे में कहा। हमने किसी को अपने रास्ते की रुकावट नहीं बनने देना है। कविता हो या शिखा, जो भी हमारे रास्ते में आएंगी उसे फौरन खत्म कर देना है। और उस पुजारी के बारे में अगर शिखा ठीक कहती है तो ज़रूरत पड़ने पर उसे भी खत्म कर देना है। अब तो तू बहुत समझदारी वाली बातें कर रहा है। खेड़ा का स्वर बेहद शांत हो गया था। सुनील मजूमदार विचार भरी निगाहों से मंदिर की तरफ देख रहा था। मैं अगर अपने आदमियों को बुला लूं तो मामला जल्दी निपट सकता है, पंचम खेड़ा ने कहा। क्या ज़रूरत है, हम दोनों साथ हैं तो यहाँ इस वक्त हमारे सामने ऐसा कोई नहीं जो मुकाबले पर ठहर सके। खामखा भीड़ इकट्ठी करने से क्या फ़ायदा, और लोगों का आना हमारे लिए भी खतरनाक हो सकता है, शोर शराबा होगा। खेड़ा ने मजूमदार की बातों पर कोई ऐतराज नहीं उठाया। दोनों को खुद पर पूरा भरोसा था। खेड़ा, मंदिर को देखते हुए मजूमदार ने गंभीर स्वर में कहा, सोने से भरी वैन मंदिर के सामने वाले हिस्से में तो है नहीं, होती तो कब की नज़र में आ चुकी होती। जाहिर है कि वैन मंदिर के दाएं बाएं या पीछे वाले हिस्से में ही कहीं मौजूद होगी, अगर है तो। ज़रूरी तो नहीं कि वास्तव में वैन और कविता यहाँ हो, उससे गलती भी तो हो सकती है।
हो तो सकती है, खेड़ा ने सिर हिलाया, परंतु तुम्हारी इस माशूका को देखकर मैंने जितना अंदाजा लगाया है उससे यह तो साबित नहीं होता कि यह गलतियां करने वाली चीज हो सकती है। भगवान करे वह ठीक ही कह रही हो कि वैन और कविता यहाँ पर है। एकाएक मजूमदार हंस पड़ा। चेहरे पर छाए दरिंदगी के भाव जाने कहाँ सिमट गए थे। शायद अब उसका मस्तिष्क सत्तर करोड़ के सोने पर केंद्रित होने लगा था। मेरे ख्याल में वह ठीक ही कह रही है, खेड़ा के स्वर में विश्वास का पुट था। सुनो खेड़ा, हम दोनों मंदिर के दाएं बाएं से जाएंगे और ठीक पिछवाड़े के किसी हिस्से में मिलेंगे। मेरे ख्याल में हमारे इस छोटे से चक्कर में वैन हमें मिल जानी चाहिए। मजूमदार की आंखों में चमक थी। देखते हैं, पंचम खेड़ा ने भी उत्साहपूर्ण अंदाज में सिर हिलाया। तो फिर चलें? हाँ, हम यहीं से अलग अलग होकर मंदिर की तरफ बढ़ेंगे। घेरा लंबा काटकर आगे बढ़ना। ऐसे नाजुक समय में हमें किसी की निगाह में आकर अपना काम खराब नहीं करना। और अगर कोई सामने पड़ जाए, खेड़ा ने सर स्वर में कहा, तो उसे बख्शना भी नहीं है। उसके बाद खेड़ा और मजूमदार दृढ़ इरादों के साथ अलग हुए और बड़ा लंबा घेरा काटते हुए दाएं बाएं से अंधेरे में सतर्कता से मंदिर की तरफ बढ़ने लगे। मस्तिष्क में सत्तर करोड़ का चमकता सोना घूम रहा था और दोनों को ही जैसे पूरा विश्वास था कि रात के कुछ घंटों में ही सवेरा होने से पहले ही सोने के वे मालिक होंगे। शंकर नाग। सुनील मजूमदार और पंचम खेड़ा के मंदिर में प्रवेश करने के बाद शंकर नाग मंदिर के मुख्य द्वार के करीब खड़ा छिपा भीतर हो रही सारी बातें सुन रहा था। और फिर जब शिखा खेड़ा मजूमदार बाहर निकलने को हुए तो शंकर नाग फौरन वहां से हिला और दबे पांव दौड़ लगाकर सौ फीट दूर पड़े पहाड़ी पत्थर के पीछे छिपकर नीचे जमीन पर लेट गया था, जैसे कि जमीन का ही अंश हो। अंधेरे में उसकी मौजूदगी का एहसास ना के बराबर ही था। और इन सब बातों के दौरान सबसे बड़ा इत्तेफाक तो यह रहा कि शिखा मजूमदार और खेड़ा भी उसी पहाड़ी पत्थर के करीब आकर बातें करने लगे थे। उनका एक एक शब्द शंकर नाग ने सुना, मन ही मन सुलगता रहा। दिल में शिखा मेहता की धोखाधड़ी को लेकर आग सी धधक उठी। फिर जब दोनों वहां से गए तो दांत भींचे शंकर नाग कपड़े झाड़ता हुआ उठ खड़ा हुआ। पाला भारी देखकर शिखा खेड़ा मजूमदार की तरफ जा सरकी थी। शंकर नाग ने मन ही मन निश्चय कर लिया कि शिखा की मुंडी तो वह मरोड़ कर ही रहेगा, बेशक वह अकेले ही सही, परंतु जान पर खेलकर खतरा मोल लेकर इतना तो कर ही सकता है कि इनकी खिचड़ी खराब कर दे। पहले तो उसने सोचा कि किसी तरह पुलिस को इत्तला कर दे। पुलिस के यहाँ आने की देर थी कि इनमें से किसी के हाथ कुछ भी नहीं लगना था। परंतु शंकर नाग को अपना यह विचार खुद ही अच्छा नहीं लगा।
तब उसे भी कुछ नहीं मिल सकता था, जबकि इस प्रकार किसी अच्छी बुरी स्थिति में उसके हाथ कुछ तो लगने की आशा रहती, चाहे हाथ लगता या नहीं। शंकर नाग ने सब्र, हिम्मत और समझदारी से फैसला लेते हुए सोचा कि शिखा को दगाबाजी की सजा वह किसी और ढंग से देगा। इस मामले को अभी ऐसे ही चलने देना चाहिए। सब पर निगाह रखकर और मौका देखकर खतरनाक शिकारी की तरह झपट पड़े शंकर नाग ने उस तरफ देखा जिस ओर खेड़ा मजूमदार गए थे। वह जानता था कि लंबा घेरा काटकर अभी वापस लौटते ही होंगे। आखिर सोने वाली वैन भी तलाश करनी थी उन्हें। मंदिर के तो उसने भी तीन चार चक्कर काटे थे, परंतु वैन उसे नहीं मिली थी, नजर नहीं आई थी। शंकर नाग ने इस बात पर ज्यादा नहीं सोचा। होगी कहीं वैन, अंधेरे में नजर नहीं आई होगी। कविता देसाई यहाँ है तो वैन भी अवश्य यहीं होगी। सत्तर करोड़ के सोने को अपने से ज्यादा दूर तो वह रखने से रही। शंकर नाग अपनी जगह छोड़ने जा ही रहा था कि एकाएक उसकी कमर से रिवॉल्वर की ठंडी नाल आ सटी। शंकर नाग के जिस्म में ठंडी सिहरन दौड़ गई। खेड़ा मजूमदार उस तरफ गए थे। शिखा मेहता ने उसके सामने मंदिर में प्रवेश किया था। फिर फिर उसके पीछे कौन आ गया? और तो यहाँ कोई भी नहीं है। हिलना मत। उसके कानों में मौत से भरी गुर्राहट पड़ी। शंकर नाग का तो वैसे भी हिलने का कोई इरादा नहीं था। वह मरना नहीं चाहता था। साथ ही आवाज से उसने पहचान लिया था कि उसे कवर करने वाली, बोलने वाली कविता देसाई है। शंकर नाग का चोर दिमाग तेजी से सोचने लगा। कविता ने उसे गलत जगह और गलत मौके पर पकड़ा था। ऐसे में कविता से बच पाना कठिन था, परंतु वह तो सिर्फ यह सोच रहा था कि जिस तरह शिखा ने हवा का रुख देखकर पाला बदल लिया है, उसी प्रकार उसे भी पाला बदल लेना चाहिए। मौका कविता के कब्जे में है। साला कुछ तो उसके दान खाते में आएगा, अगर हवा का रुख ठीक रहा तो। तभी कविता देसाई का वहशी स्वर उसके कानों में फिर पड़ा। चलो। कहाँ? खरखराती आवाज उसके गले से निकली। वह घबरा तो रहा ही था। साइड में तुमसे बात करनी है, पूछना है। क्या? वे तीनों क्या बातें कर रहे थे? तुमने करीब से चिपक कर उनकी बातें सुनी हैं। कविता देसाई का जहरीला स्वर मौत के भाव से भरा पड़ा था। और उसके बाद तुम्हारे बारे में पूछना है कि तुम कौन हो और मंदिर में किस भगवान की पूजा करने आए हो। दरिंदगी से भरा स्वर सुनकर शंकर नाग मन ही मन घबरा उठा था। वह जानता था कि कविता देसाई खेड़ा मजूमदार से भी खतरनाक है। उन सबको पार करके बड़े से बड़ा काम कर गुजरने का हौसला रखती है। शंकर नाग ने अपने पर काबू पाया। मंदिर सामने था और यहाँ पर खड़े रहकर वह भी कोई बात करने के हक में नहीं था। यहाँ से हटना सबसे पहले उसने ठीक समझा। चलो। कविता देसाई की रिवॉल्वर के साय में शंकर नाग वहां से एक तरफ हटने लगा। रिवॉल्वर की नाल की कमर में चुभने का हर एहसास हरदम उसे हो रहा था।
जब शिखा मेहता, पंचम खेड़ा और सुनील मजूमदार मंदिर से बाहर निकलकर बातें कर रहे थे, ठीक उसी समय पठानिया और दौलतराम वहां पहुंचे थे। गलती से उनके कुछ ज़्यादा ही करीब पहुंच गए थे। खैर रही कि वे तीनों बातों में व्यस्त थे, शायद कुछ ज़्यादा ही व्यस्त थे कि उनके करीब पहुंचने का एहसास उन्हें न हो पाया। वे दोनों पठानिया से पचास फीट दूर रह गए कि तुरंत ही जमीन पर लेटकर छोटे से पहाड़ी पत्थर की पूरी अधूरी ओट ले ली थी। दोनों ने आपस में कोई बात नहीं की। उन तीनों की मध्यम आवाज़ें उनके कानों में पड़ती रही। वे सुनते रहे। मंदिर के बेहद मध्यम प्रकाश में भी उन्होंने तीनों को बखूबी पहचान लिया था। शंकर नाग चूंकि एक ही मुद्रा में अपनी जगह पर लेटा था, इसलिए पठानिया और दौलत राम को नहीं देख पाया था। इसलिए पठानिया और दौलत राम किसी की निगाहों में आने से बचे रहे। उसके बाद शिखा मंदिर में चली गई।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
DHANYAWAD।